Hi friends, बारिश के मौसम में चाय के साथ स्नैक्स खाना किसे नहीं पसंद है। तो आज मैं फिर से एक स्नैक्स रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो कि बहुत ही इजी और आसानी से बन भी जाता है और इसे बनाने में कम से कम इंग्रेडिएंट्स लगता है। और इस स्नैक्स को बनाने वाली हूँ पुई साग के पत्ते से। तो जो पुई साग नहीं खाते हैं उसे इस तरह से पुई साग आप खिला भी सकते हैं। तो चलिए इस साग के पत्ते को हम एक एक करके निकाल लेंगे। इस तरह से सारे पत्ते को निकाल लिए हैं। अब इसे अच्छी तरह से हम धो लेंगे। तो एक बोल ले लेते हैं, उसमें ऐड करेंगे पानी। इस साग में रहता है बहुत सारे मिट्टी, तो इसलिए पानी से इसे बहुत बार अच्छी तरह से धोना चाहिए। तो इस तरह से इसे पानी में डुबो के आप आराम से इसे धो ले और उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल के पानी को ड्रेन आउट कर दे। तो इस तरह से एक दो बार पानी से आप साग को क्लीन कर ले, उसके बाद इसे निकाल ले एक प्लेट में। और ध्यान रखें साग में पानी ना हो, इसे हम ड्राई ड्राई ही बनाएंगे। तो चलिए साग हमारा क्लीन हो गया है। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो अब इस साग को हमें अच्छी तरह से चॉप्ड कर लेना है। उसके बाद हम ले लेंगे एक बोल, इसमें जो चॉप्ड किया हुआ साग है वो ऐड कर देंगे और साथ ही में ऐड कर देंगे कुछ इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पे मैं चॉप्ड किया हुआ एक चम्मच लहसुन और हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार। साथ में ऐड की हूँ आधा छोटे चम्मच चॉप्ड किया हुआ अदरक। अब इसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच बेसन, थोड़ा सा जीरा, स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच चावल का आटा। साथ में हल्दी पाउडर ऐड करके इसे अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो पहले हम इसे इस तरह से सूखा ही मिक्स करेंगे। उसके बाद जब हमें पानी का दरकार अगर लगे तब थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें ऐड करके इसे हम मिक्स करेंगे। इसका जो कंसिस्टेंसी है ये ज़्यादा ना टाइट होगा और ना ज़्यादा ढीला। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लिए हैं। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, मतलब इसे है छानने की बारी। तो छानने के लिए मैं यहाँ पे सरसों का तेल ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि सरसों का तेल में इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। तो तेल और कढ़ाई को बहुत ज़्यादा गर्म करके इसे इस तरह से बड़े के आकार में एक-एक करके ऐड कर देंगे। फ्रेंड, मेरे इस चैनल पे और भी बहुत सारे स्नैक्स और साग रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, आप लोग इस वीडियो के एंड में उसे चेक कर सकते हैं। आशा करती हूँ पसंद आएगा। तो चलिए इस तरह से इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसे निकाल के गर्मा-गर्म चाय के साथ सर्व कर ले। सो, आशा करती हूँ आज का ये रेसिपी आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर ले। Thank you.